Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर ACCOUNTING RATIO आगे कंटिन्यू, जिसको हम T.S.GREWAL टेक्स्ट बुक से कर रहे हैं। अब तक इसके वन टू फोर्टी फोर क्वेश्चन हो चुके हैं, आज 45 क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं। मैं क्वेश्चन को रीड करता हूं, आप देखिए। Capital Employed दे रखा है eight lakh rupee, shareholder fund दे रखा है आपको two lakh rupee. Calculate debt to equity ratio, हमें debt equity ratio find out करना है। कैसे करते हैं देखो, देखो हमें ये Capital Employed मैंने आपको कई बार सिखा रखा है। देखो ये फार्मूले रहे, इन दोनों को ऐड कर दें, शेयर होल्डर फंड को और नॉन करंट लाइबिलिटी को, तो क्या बनता है Capital Employed. अब आपको Capital Employed दे रखा है, शेयर होल्डर फंड भी दे रखा है, तो क्या ये नहीं निकल जाएगी नॉन करंट लाइबिलिटी? इसको इक्वेशन की फॉर्म दे दो। देखो ये रहा Capital Employed कैसे निकलता है, shareholder fund plus non current liability, तो हमारी नॉन करंट लाइबिलिटी आ गई। नॉन करंट लाइबिलिटी को ही क्या बोलते हैं, डेट। भाई फार्मूला तो Debt Equity Ratio का डेट अपॉन इक्विटी है, ये भी याद करना आसान है। पहले नंबर पे डेट है तो न्यूमिनेटर में डेट लिखोगे, सेकंड नंबर पे इक्विटी है तो डिनोमिनेटर में इक्विटी लिखोगे। Equity means shareholder fund और debt means only long term liability, जिसको नॉन करंट लाइबिलिटी बोलते हैं। अब हमें Capital Employed में दोनों चीजें इन्वॉल्व हैं, यानी कि डेट प्लस इक्विटी, तो इक्वेशन से निकाल लो डेट कितने हैं, ये लो करते हैं। Capital Employed का फार्मूला लगा दो, ये किसके इक्वल है Capital Employed, ये देखो ये रहा shareholder fund plus non current liability, ये यहां भी लिख रखा है, ये रहा, लिख लो यहाँ shareholder fund plus non current liability, clear है। अब यहां से निकल गया आपका, ये देखो Capital Employed आपको दे रखा है एट लाख रुपी, लिख दो एट लाख रुपी, ये रहा, ये तो एट लाख रुपी गिवन है, बहुत आसान है याद रख लो। शेयर होल्डर फंड टू लाख रुपी दे रखा है, नॉन करंट लाइबिलिटी दे नहीं रखी, निकल गई non, non current liability means debt की बात है, उसी को लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स बोल दो, उसी को नॉन करंट लाइबिलिटी, एक ही मीनिंग है। ये इधर आएगा तो माइनस का साइन आ गया, तो मेरी नॉन करंट लाइबिलिटी मेरे पास आ गई, क्या चीज आ गई एट लाख और माइनस कर दो टू लाख, कितना बन गया सिक्स लाख रुपी। इसी की तो रिक्वायरमेंट थी हमें। Non current liability means debt हो गई ये हमारे, क्लियर है, इसी को तो डेट बोलते हैं। कितना आ गया सिक्स लाख रुपी, यानी कि अब आपको एक तो डेट पता चल गया, शेयर होल्डर फंड क्वेश्चन में गिवन ही था टू लाख, फार्मूले में पुट कर दो, ये रहा डेट कितना निकला है सिक्स लाख रुपी लिख दो, और आपके शेयर होल्डर फंड कितना गिवन है टू लाख रुपी, ये लो, क्लियर है। ये, ये आपका आ गया थ्री इज टू वन हो गया। ये, ये फार्मूले मैंने यहाँ साइड में लिख रखे हैं जिससे आपको आराम से क्लियर हो जाए। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 46, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है King Ltd has current ratio of two point five is to one, two point five is to one आपको Current Ratio दे रखा है। Working Capital is one lakh rupee twenty thousand और Working Capital भी दे रखी है।
Total assets are rupee three lakh eighty thousand और Total assets three lakh eighty thousand है and total debt rupee two lakh eighty thousand. Calculate debt to equity ratio. हमें Debt to Equity Ratio निकालना है, ये वाली इंफॉर्मेशन हमारे पास है। देखो कैसे निकल सकता है, क्या चीज की रिक्वायरमेंट है। ये तो Debt Equity Ratio का फार्मूला है। हमें एक तो डेट चाहिए, डेट का मतलब नॉन करंट लाइबिलिटी, जिसको लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स बोलते हैं। अच्छा, वो क्वेश्चन में ये क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन आपके पास है, साथ में आपको चाहिए शेयर होल्डर फंड, दोनों चीजें मिसिंग है, दोनों फाइंड आउट करनी होगी। हमें टोटल डेट तो पता है, टोटल डेट किसके इक्वल बनते हैं, नोट करो, नॉन करंट लाइबिलिटी यानी कि लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, इसको तो डेट बोलते हैं, और प्लस करंट लाइबिलिटी। तो यहां पर हमें करंट लाइबिलिटी क्वेश्चन में कहीं पर गिवन नहीं है, लेकिन क्योंकि Current Ratio गिवन है तो वहां से करंट लाइबिलिटी फाइंड आउट हो सकती है। यदि करंट लाइबिलिटी फाइंड आउट हो गई तो हम जो है नॉन करंट लाइबिलिटी निकाल लाएंगे, यानी कि डेट निकाल लेंगे। पहले Current Ratio का फॉर्मूला लगा दो, उससे करंट लाइबिलिटी निकाल लेंगे, फिर हम जो है नॉन करंट लाइबिलिटी पे आ जाएंगे। एक एक करके करते हैं। Current Ratio लिखो, कितना दे रखा है आपको, बनता था current assets upon current liability, ये लो, ये दे रखा है 2.5 अपॉन 1। ना तो करंट असेट्स दे रखी ना करंट लाइबिलिटी दे रखी, लेकिन यहां से आपकी करंट असेट्स आ गई 2.5 CL। लिख लो करंट असेट्स कितनी आ गई आपकी, ये रही 2.5 CL। इससे क्या बेनिफिट होगा वो बताता हूं। Working Capital दे रखी है आपको क्वेश्चन में, देखो ये रही 120, और Working Capital किसके इक्वल है, current assets minus current liability, तो Working Capital से करंट लाइबिलिटी आ गई। Working Capital का फार्मूला लगा दो, Working Capital किसके इक्वल है, current assets minus current liability, note कर लेना। और Working Capital आपको क्वेश्चन में दे रखी है 1,20,000, पुट कर दो 1,20,000, और साथ में करंट असेट्स अभी अभी आपने फाइंड आउट कर ली कितनी, 2.5 CL, लिख दो यहाँ 2.5 CL। और ये आपके पास है नहीं तो ये निकल गई, देखो 1,20,000 इक्वल टू करो 1.5 CL, CL की वैल्यू निकाल लो, 1.5 अपॉन में आ जाएगा। CL कितना बन गया 1,20,000, डिवाइड कर दो 1.5 करोगे तो 80,000 आपकी क्या चीज आ गई, करंट लाइबिलिटी आ गई। अब इसका बेनिफिट क्या है, बेनिफिट ये है कि लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स आ गई, नॉन करंट लाइबिलिटी पुट कर दो इस वाले फार्मूले में, non current liability plus current liability दोनों को मिला दें तो टोटल डेट बन गए। लिख दो टोटल डेट बराबर है non current liability plus current liability, लिख दो टोटल डेट आपको दे रखे है ये रे 2,80,000, लिखो 2,80,000 इक्वल टू करो नॉन करंट लाइबिलिटी दे नहीं रखी बट करंट लाइबिलिटी अभी अभी आपकी आ गई कितनी 80,000 ये रही, तो नॉन करंट लाइबिलिटी आ गई अब आपकी। ये 80 इधर आएगा तो माइनस का साइन हो गया, तो 2,80,000 और माइनस करो 80,000 तो आपकी ये तो आ गई नॉन करंट लाइबिलिटी 2 लाख। एक चीज तो हमें मिल गई, क्लियर है, क्या चीज मिल गई, ये रहा डेट मिल गई हमें। अब हमें जो है शेयर होल्डर फंड भी निकालने हैं, वो कैसे निकलते हैं वो देखो, इसके अंदर बहुत ध्यान से देखना, यहां से कहीं से नहीं निकलता, लेकिन आपको एक चीज पता चल गई, Total Assets पता है, और ये देखो ये Total Assets किसके इक्वल है, इसीलिए बैलेंस शीट दिमाग में रख लो, टोटल लाइबिलिटी के इक्वल रहेगी।
टोटल लाइबिलिटी में क्या चीज इन्वॉल्व है? तीन चीज इन्वॉल्व है, शेयर होल्डर फंड और non current liability plus current liability, जिन दोनों को मिलाए तो क्या बनती है? Total debt. Total debt हमारे पास दे रखे हैं, कितने दे रखे हैं? टू लाख एट्टी। इसका मतलब ये दोनों दे रखे हैं और ये भी दे रखे हैं, तो हमारे शेयर होल्डर फंड भी आ गए। कर लो यहाँ Total Assets का फार्मूला लिख दो। Total Assets हमेशा किसके इक्वल रहेगी? Total Assets ये है, ये किसके इक्वल रहेगी? ऑलवेज टोटल लाइबिलिटी के, याद रख लो, इंक्लूडिंग शेयर होल्डर फंड। लिख लो एक बार, लिख लो total liability including share holder fund. Put कर दो आप, कैसे करते जाएंगे देखते जाओ। Total Assets दे रखी है, ये रही, किसके इक्वल बताइए आपको? टोटल लाइबिलिटी के। और टोटल लाइबिलिटी किसको किसके इक्वल आएगी? शेयर होल्डर फंड और प्लस Total Debt के इक्वल आएगी। पुट कर दो यहां पर, total liability is equal to, ये दोनों तो बराबर ही तो रहेंगी आपस में, जितनी बैलेंस शीट की दोनों साइडें मैच करेंगी। तो मैं ये भी तो बोल सकता हूँ टोटल लाइबिलिटी किसके इक्वल रहेगी? Share holder fund plus non current plus current, यानी कि Total Debt के। तो लिख दो यहाँ पर total liability is equal to equal रहेगी share holder fund plus total debt. Total debt का मतलब है non current liability plus current liability, ये भी है हमारे पास अलग से भी है, ये निकली करंट लाइबिलिटी तो 80,000 और अभी हमने जो है डेट निकाले थे टू लाख रुपी, तो टू एट्टी बनता है, दिया भी हुआ है टू एट्टी, पुट कर दो direct. Total liability equal to total assets जो अभी लिख दिया है, देखो ये रहा, कितनी है? थ्री लाख एट्टी, लिखो थ्री लाख एट्टी इक्वल टू करो, शेयर होल्डर फंड दे नहीं रखे, निकल गए। Total Debt आपको कितना दे रखा है, ये रहा टू लाख एट्टी, पुट कर दो। अलग अलग भी करके चेक करोगे तब भी टू एट्टी बनता है। 80,000 करंट लाइबिलिटी और टू लाख आपकी जो है डेट नॉन करंट लाइबिलिटी। इसको इधर ले जाओ तो माइनस में आ जाएगा, तो वन लाख रुपी आ गया शेयर होल्डर फंड, लिख लो आ गया थ्री लाख एट्टी थाउजेंड माइनस कर दो टू लाख एट्टी थाउजेंड, कितना हो गया ये आपका वन लाख रुपी आ गया। ये लो, यही तो आपको जरूरत थी भाई, आपको शेयर होल्डर फंड चाहिए था और डेट चाहिए था, डेट ये आ गया। अब यहाँ पुट कर दो इसको भाई, ये तो टू लाख रुपी आ गया और share holder fund one lakh rupee आ गया। क्लियर है? ये लो, ये बन गया टू इज टू वन, ये आपका आंसर है। क्लियर हो गया भाई? क्वेश्चन से क्या है ये देखा करो, क्या क्या चीज गिवन है उससे फाइंड आउट कर लो। Current Ratio का यूज था जिससे करंट लाइबिलिटी निकल जाए। करंट लाइबिलिटी निकलने से क्या था, Total Debt है जिसमें मेरे को नॉन करंट लाइबिलिटी मिल जाएगी, क्योंकि करंट मिल गई माइनस कर दो तो नॉन करंट आ गई, वो तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हो गई। शेयर होल्डर फंड कैसे बताया, Total Assets किसके इक्वल बनेगी, टोटल लाइबिलिटी के, क्योंकि बैलेंस शीट तो दोनों साइडें मैच करेंगी, हमें Total Assets दे रखी है तो इक्वल टू हो गई वो total liability including share holder fund. फिर ये फार्मूला लगा दो, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं 47, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है Monica Ltd has quick ratio of 1.5:1, quick ratio दे रखा है 1.5:1। Its working capital is rupee 1,20,000, working capital दे रखे है 1,20,000।
Inventory are rupee eighty thousand, inventory भी दे रखी है क्वेश्चन में 80,000। Total Assets दे रखे हैं 3,80,000 एंड Total Debt दे रखे हैं 2,80,000। कहता है calculate debt to equity ratio, हमें Debt Equity Ratio निकालना है, ये इंफॉर्मेशन गिवन है। कैसे करते हैं जरा देखते जाओ। देखो हमें चाहिए डेट, Debt Equity Ratio का फार्मूला तो डेट अपॉन इक्विटी है, debt means long term liability. क्या चाहिए लॉन्ग टर्म लायबिलिटी, क्वेश्चन में लॉन्ग टर्म लायबिलिटी नहीं है लेकिन Total Debt है। Total Debt किसके इक्वल बनता है, देखो ये रहा, यानी कि non current liability plus current liability. हमें करंट लायबिलिटी पता चल जाए तो हम जो है नॉन करंट लायबिलिटी पे आ जाएंगे, तो यहां से तो हम वो निकालने की करती है। उसके बाद इक्विटी के बारे में कुछ नहीं लिखा कि शेयर होल्डर फंड का है, कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन हमें Total Assets पता है। और Total Assets अभी बताया किसके इक्वल है, इससे पिछला क्वेश्चन भी 46 बीसी पर बेस्ड था। तो Total Assets किसके इक्वल आएगी, टोटल लायबिलिटी के। और टोटल लायबिलिटी तीन आइटम से बनती है, इन दो आइटम को तो बोलते हैं Total Debt, जो कि गिवन है ये रे। यदि हमें ये पता चल गया, ये पता चल गया तो शेयर होल्डर फंड तो आ गया। अब हमें निकालनी है नॉन करंट लायबिलिटी, कैसे निकालते हैं वो देखते जाओ। पहले Quick Ratio का फार्मूला अप्लाई कर दो, लिखो quick ratio is equal to क्या है, क्विक असेट्स अपॉन में करंट लायबिलिटी, नोट कर लेना, मैं एब्रीवेशन लिख रहा हूं, आप पूरा लिखना। Quick Ratio आपको दे रखा है 1.5 is to 1, equal to करो क्विक असेट्स अपॉन में सीएल, क्लियर है। और यहां से क्विक असेट्स निकाल लो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, 1.5 सीएल आ गई। और Working Capital का क्या फॉर्मूला था, current assets minus current liability. Working capital का फार्मूला पुट कर दो, यहां पर लिख दो यहाँ Working Capital, तब उससे आपको और क्लियर हो जाएगा। इक्वल बनेगी current assets minus current liability, याद रख लो। अच्छा क्वेश्चन में क्विक असेट्स तो दे रखी है बट करंट असेट्स नहीं दे रखी। अच्छा यहीं से आप करंट असेट्स भी निकाल लाओ, करंट असेट्स किसके इक्वल आएगी, quick assets plus inventory plus prepaid expense. Question में प्रीपेड दे नहीं रखे लेकिन इन्वेंट्री दे रखी है, तो इसमें क्विक असेट्स में यदि इन्वेंट्री ऐड कर दे तो किसके इक्वल आएगी, करंट असेट्स के। अब यहाँ Working Capital के फार्मूले में पुट कर दो इसको। देखो Working Capital दे रखी है वन लाख ट्वेंटी, पुट करो वन लाख ट्वेंटी, ये रहा। यहां से आपको करंट लायबिलिटी आ जाएगी। करंट असेट्स अभी अभी आपको बताया क्विक असेट्स और प्लस इन्वेंट्री। क्विक असेट्स कितनी निकाल ली 1.5 सीएल, इसमें क्या कर देंगे ऐड, जितनी इन्वेंट्री दे रखी है 80,000, ये तो मेरी करंट असेट्स आ गई। 0.5 सीएल और प्लस करो 80,000, ये तो हमारी क्या चीज आ गई करंट असेट्स। और करंट लायबिलिटी है ही नहीं, ऐसे लिख दो करंट लायबिलिटी, वही तो फाइंड आउट करनी है, निकल गई। 80 को इधर ले जाओ एक बार, करते हो तो ये तो वन लाख ट्वेंटी हो गया, माइनस करो 80,000, इधर आ गया, बच क्या गया यहाँ 1.5 सीएल और माइनस सीएल बच गया, ये बन गया आपका 40,000। इक्वल टू करो 0.5 सीएल आ गया और सीएल की वैल्यू निकाल लाओ, 40,000 डिवाइड करो 0.5 से, करोगे तो 80,000 बन जाएगा। इसी की तो जरूरत थी। ये क्या चीज आ गई आपकी करंट लायबिलिटी आ गई, नोट कर लो।
और करंट लाइबिलिटी से हमें बेनिफिट क्या होगा वो बताता हूँ। Total डेट आपको दे रखे हैं कितने हैं, 280, और Total Debt किसके इक्वल बताए थे, non current liability plus current liability. तो यहां से आपकी नॉन करंट लाइबिलिटी तो आ गई, यानी कि डेट तो आ गया। फार्मूले में लिख लो यहीं पर आप, total debt is equal to non current liability plus current liability. Clear है, निकालते चले जाओ। Total Debt आपको दे रखे हैं ये रे कितने, 2,80,000, लिख दो 2,80,000। और ये नॉन करंट लाइबिलिटी गिवन नहीं है, निकल गई, प्लस करंट लाइबिलिटी कितनी निकली, 80। अब जब ये इधर जाएगा तो माइनस का साइन हो गया, तो मेरी नॉन करंट लाइबिलिटी तो आ गई। Non current liability means debt तो मेरे आ गए, कितने आ गए, 2,80,000 माइनस कर दो 80, कितना आ गया, 2 लाख रुपी मेरा डेट आ गया। याद रख लेना, जिसकी मेरे को जरूरत थी यहाँ पुट करने में। निकालना है शेयर होल्डर फंड, देखो कैसे निकलेगा भाई। Total Assets दे रखी है और Total Assets ये रही बैलेंस शीट, इसीलिए बैलेंस शीट आपको साइड में बना रखी है। Total Assets दे रखी है 380, तो टोटल लाइबिलिटी भी तो 380 रहेगी, बैलेंस शीट की तो दोनों साइडें सेम है। अच्छा, जब हमें ये पता है और ये दो चीज पता है हमें जिनको Total Debt बोलते हैं, तो शेयर होल्डर फंड आ गया, पुट कर दो। पहले तो लिख दो total assets equal to total liability. अब ये पुट कर दो भाई, ये टोटल लाइबिलिटी पता है और ये दो चीज पता है, दो चीज कहां पर है, ये रही टोटल लाइबिलिटी डेट दे रखे हैं, तो शेयर होल्डर फंड निकल गया। फार्मूले में पुट कर दो, लिख लो total liability equal to share holder fund plus non current liability plus current liability या Total Debt, कुछ भी लिख सकते हो, दोनों लिख दो, क्योंकि आपको दोनों ही पता चल गए, करंट लाइबिलिटी भी पता चल गई, नॉन करंट भी। या तो दोनों को अलग अलग लिखो या डायरेक्ट Total Debt लिखो, बात तो एक ही है। लिख दो is equal to share holder fund plus total debt. Total debt का मतलब non current liability plus current liability, हमें दोनों भी पता है, अलग अलग भी और टोटल भी पता है, कुछ भी पुट कर सकते हैं। ये देखो ये रहा, ये आपको टोटल लाइबिलिटी पता है 3,80,000, क्योंकि ये तो इक्वल टू है किसके, Total Assets के, दोनों ही तो मैच करेंगी आपस में, क्योंकि बैलेंस शीट की दोनों साइडें सेम है, तो टोटल लाइबिलिटी भी उतनी ही है। यहाँ लिख दो शेयर होल्डर फंड प्लस करो, ये कितना दे रखा है 280 प्लस 280, यहां से शेयर होल्डर फंड आ गया। जब ये इधर जाएगा तो माइनस का साइन हो गया, तो शेयर होल्डर फंड आ गया आपका। लिख लो शेयर होल्डर फंड, यहां लिख लो 3,80,000 माइनस करो 2,80,000 इक्वल टू आ गया 1 लाख रुपी, यानी कि आपको शेयर होल्डर फंड भी आ गया और नॉन करंट लाइबिलिटी भी आ गई, ये रही। क्लियर है? अब ये फार्मूले में पुट कर दो, ये तो 2 लाख रुपी है नॉन करंट लाइबिलिटी, लिख दो 2 लाख, और शेयर होल्डर फंड आपका 1 लाख रुपी आया, कितना बन गया 2:1। यही तो आंसर है इस क्वेश्चन का। क्लियर है? काफी अच्छा क्वेश्चन था, क्योंकि फिगर दे रखी है उसमें दोनों चीजें नहीं है, दोनों फाइंड आउट कर लो। जब आपको कभी Quick Ratio ऐसे फॉर्म में दे और Working Capital दे तो समझ लो करंट लाइबिलिटी तो आ गई, और करंट लाइबिलिटी मिल गई तो नॉन करंट लाइबिलिटी आ गई, क्योंकि आपको Total Debt दे रखे हैं, माइनस कर दो करंट लाइबिलिटी। इसी तरीके से फिर शेयर होल्डर फंड बना लो।
अब एक और क्वेश्चन करते हैं 48, रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है when debt to equity ratio is 2, state giving reason whether this ratio will increase, decrease और will have no change in each of the following cases. कुछ आपको केसेस दे रखे हैं जिससे आपको ये बताना है कि हमारे रेशियो के ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, हमारा रेशियो इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा या नो चेंज होगा। कैसे करते हैं देखो, रेशियो आपको दे रखा है two is to one, debt equity ratio का फार्मूला लिख लिया, डेट और इक्विटी, डेट पहले नंबर पे आएगा, इक्विटी सेकंड नंबर पे, ऐसे ही तो है। अच्छा, थोड़ी देर के लिए कोई भी इमेजिन फिगर ले लिया करो, जो लास्ट की वन वाली डिजिट है जीरो के फिगर में ले लो। इसमें हमने टेन लाख क्यों लिया, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर आपको जो अमाउंट दे रखे हैं फाइव लाख टू लाख इस तरीके से है, तो बड़ी फिगर लेनी है आपने। टेन लाख ले लिया, ये लिखा हमने। Let us assume share holder fund, पहले वाले को मत लेना, जो वन है उसको लेना जिससे मल्टीप्लाई करना आसान हो जाए, ये ऐसे एज्यूम कर लो। उसके बाद आगे चलते हैं। आप देखो पहली ट्रांजैक्शन आ रही है सेल ऑफ लैंड, कहता है बुक वैल्यू उसकी फोर लाख है और वो कितने में सेल आउट कर दी आपने, फाइव लाख, यानी कि प्रॉफिट हुआ है, याद रख लेना। प्रॉफिट हुआ तो क्या इंपैक्ट पड़ता है, पहले ट्रांजैक्शन पे आ जाओ। देखो ये रहा फर्स्ट ट्रांजैक्शन, क्या क्या चीज है आपने सेल करी, क्या सेल करी, लैंड सेल करी, इनकी नेचर निकाल लाएंगे। कैश में सेल करी होगी, जाहिर बात है, प्रॉफिट हुआ पता चल गया। कैसे पता चल गया, देखो लैंड आपकी डिक्रीज हो गई कितने से, फोर लाख से, क्लियर है, और कैश इंक्रीज हो गया आपका कितने से, फाइव लाख। प्रॉफिट भी इंक्रीज हो गया क्योंकि फोर लाख वाली चीज कितने में सेल आउट है, फाइव लाख में, तो प्रॉफिट आपको दिख रहा है। अब तीनों की नेचर पे चले जाओ, इनकी नेचर क्या है, तब इनके आंसर निकलते हैं। देखो लैंड की नेचर है आपकी नॉन करंट असेट्स यानी कि फिक्स असेट, जिसका लिंक नहीं रेशियो के अंदर कोई भी। कैश आपकी करंट असेट्स है, रेशियो के अंदर कोई यूज नहीं, लेकिन प्रॉफिट आपके शेयर होल्डर फंड को इंक्रीज करेगा, क्योंकि शेयर होल्डर फंड क्या थे, शेयर कैपिटल और साथ में जितने भी एक्युमुलेटेड प्रॉफिट है, तो मेरा शेयर होल्डर फंड तो बढ़ेगा, यानी कि शेयर होल्डर फंड आपका इंक्रीज हो गया। भाई प्रॉफिट को कहां लिखता हूं मैं, शेयर होल्डर फंड में ही तो लिखूंगा। आप जरा चेक करो यहां अप्लाई करके, वन लाख से आपकी ये चीज बढ़ गई, यदि ये बढ़ गई और सामने क्या दिखा रखा है ट्वेंटी, तो रेशियो को चेक कर लो कितना आया, चेक करके देखो ये तो आज भी ट्वेंटी लाख ही है, लेकिन मेरा शेयर होल्डर फंड कितने से बढ़ गया, वन लाख से, तो ये बन गया इलेवन लाख। बेस यही रहेगा हर एक के लिए, जितनी भी ट्रांजैक्शन आएंगी इलेवन लाख से डिवाइड करो और रेशियो को चेक कर लो, तो रेशियो जहां तक इसका आ रहा है one point eight is one is to one. Numerator जैसे इंक्रीज होगा तो जाहिर बात है रेशियो डिक्रीज होगा, तो इसका आंसर क्या दिख रहा है आपको, देखो डिक्रीज, क्योंकि बेस तो यही है टू इज टू वन था। इस ट्रांजैक्शन का क्या इंपैक्ट पड़ा हमारे रेशियो के ऊपर, रेशियो कम हो गया, तो आंसर दे दो डिक्रीज। क्लियर है, ये था पहले का आंसर, ये लिख लो।
अब जरा सेकंड ट्रांजैक्शन करते हैं। Issue of share for the purchase of plant and machinery. हमने मशीन परचेज करी, उसके बदले शेयर इशू करें और कितने के कर रखे हैं? टेन लाख के कर रखे हैं, लिख लो। या आपने यानी कि प्लांट एंड मशीनरी तो इंक्रीज हो रही है, ऐसे ही आपके पास share holder fund share increase हो रही है। शेयर का मतलब शेयर होल्डर फंड, भाई मशीनरी भी इंक्रीज हो रही है और शेयर भी इंक्रीज हो रहे हैं। जैसे ही आप शेयर को इशू करते हो, शेयर इशू करें तो आपने इसके अब नेचर पे चले जाओ, दोनों की नेचर क्या है भाई। ये तो मेरी फिक्स एसेट्स है, क्लियर है, ये तो आपको क्लियर दिख रही है। फिक्स एसेट्स का हमारे रेशियो के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं, यानी कि प्लांट एंड मशीनरी से तो कोई फर्क नहीं। अच्छा, ये टेन लाख से इंक्रीज है, लिख लो ये रही, ये भी टेन लाख से इंक्रीज हुए। ये इंक्रीज होंगे तो क्या चीज इंक्रीज हो जाएगी? शेयर होल्डर फंड इंक्रीज, क्योंकि इसकी नेचर क्या है, शेयर होल्डर फंड में इंक्लूड होगा ये, लिख लो शेयर होल्डर फंड। आप इसको यहाँ पुट करके चेक कर लो, पता चल जाएगा आपको। डेट के अंदर तो कोई चेंज हुआ ही नहीं, डेट तो आज भी देखो, आज भी आपको ट्वेंटी लाख के ही दिख रहे हैं, लिख लो। लेकिन आपके शेयर होल्डर फंड बढ़ गए, कितने से? पहले तो थे टेन, इस ट्रांजैक्शन के बाद कितने हो गए वो? ट्वेंटी लाख के हो गए। ये समझ आ गया कैसे किया मैंने भाई, टेन के तो ऑलरेडी चल ही रही है। इस ट्रांजैक्शन से क्या इंपैक्ट पड़ा? शेयर होल्डर फंड इंक्रीज हो गया, कितने से? टेन लाख के कर रखे हैं आपने इशू, तो ये ट्वेंटी हो गया। रेशियो कितना दिख रहा है आपको? One is to one. Compare करो ऊपर से, टू इज टू वन था पहले, अब क्या हो गया? कम हो गया, तो रेशियो क्या आ गया? डिक्रीज हो गया इस ट्रांजैक्शन से। लिख दो ये आंसर, आंसर है, याद रख लो, पहले वाले का आंसर ये रहा। अब ऐसे ही थर्ड करते हैं। थर्ड के अंदर क्या दे रखा है देखो, ऐसे नेचर को पहचान लिया करो, इसी तरीके से इसके रीजन में भी दोगे। ट्रांजैक्शन से क्या इंपैक्ट पड़ता है? डेट के, डेट तो हमारे नो चेंज है, डेट पे तो कोई इंपैक्ट नहीं है, बट हमारे शेयर होल्डर फंड इंक्रीज हो जाएंगे। डिनोमिनेटर जैसे इंक्रीज होगा तो आपका रेशियो डिक्रीज होगा, याद रख लो, क्योंकि डिवाइड ज्यादा वैल्यू से करोगे तो कम आएगा। थर्ड करते हैं, थर्ड में लिखा है इश्यू ऑफ प्रेफरेंस शेयर। हमने प्रेफरेंस शेयर इशू करे हैं, यानी कि किसके लिए करें? Redemption of thirteen percent debenture worth rupee ten lakh. Ten lakh के आपने डिवेंचर को रिडीम करने के लिए शेयर इशू करे हैं। अच्छा, जब आप शेयर इशू करते हो तो आपका शेयर होल्डर फंड बढ़ गया। जरा यहां पर आ जाओ, देखो आपने क्या करा, शेयर इशू करा। शेयर इशू जब आप करते हो तो ये रहा, लिख लो यहां पर आप, एक तो शेयर इशू करे आपने, शेयर इशू करने से क्या इंपैक्ट पड़ता है? आपके पास बैंक का बैलेंस इंक्रीज होगा, याद रख लेना, ये रहा, क्लियर है। ये ये भी इंक्रीज हो गया और ये भी इंक्रीज हो गया। अच्छा, जो डिवेंचर थे, डिवेंचर आपके डिक्रीज हो गए, रिडम्पशन कर दिया आपने। जब आपने डिवेंचर की रिडम्पशन करी तो ये डिक्रीज हो गया। जिस ईयर में डिवेंचर आप याद रख लो रिडीम करते हो वो नॉन करंट लाइबिलिटी नहीं, इनकी नेचर पे जाओ तो ये तो करंट लाइबिलिटी है, ध्यान रख लेना, यानी कि इस पे तो कोई इंपैक्ट नहीं। ये मेरी करंट असेट्स है, याद रख लो, कोई इंपैक्ट नहीं। अच्छा, शेयर इशू करने से क्या चीज बढ़ गई आपका? शेयर होल्डर फंड, याद रख लो, जैसे अभी पिछले में था, तो शेयर होल्डर फंड बढ़ेगा तो क्या होगा, ये चीज बढ़ेगी, और जैसे ही डिनोमिनेटर बढ़ेगा, डेट तो बढ़ा नहीं, तो क्या आंसर आएगा, डिक्रीज। यहां करके दिखाए थे। अब अब इसको पुट करके देख लो, ये देखो ये तीन चीज के ऊपर इंपैक्ट पड़ा। जब आप डिवेंचर को रिडीम करते हो, एक तरफ आपका यहाँ ये भी लिख लो, बैंक भी डिक्रीज होगा, क्योंकि जब आपने इसको डिक्रीज करा, ये भी मेरी क्या है, करंट असेट्स है। इनके अंदर मेरे को डेट और इक्विटी चाहिए था इस ट्रांजैक्शन में। एक तरफ बैंक इंक्रीज होगा आपका क्योंकि शेयर इशू करोगे, डिवेंचर को रिडीम करोगे तो बैंक डिक्रीज, तो ये तो करंट असेट्स है, कोई इंपैक्ट ही नहीं पड़ता रेशियो पे। डिवेंचर डिक्रीज हुए, कई बार हमें यह लगता है कि डिवेंचर तो डेट के अंदर इंक्लूड है, लेकिन कौन से वाले इंक्लूड है, जो करंट ईयर के अंदर याद रख लो रिडीम होने हैं, वो नॉन करंट में नहीं आएंगे, वो करंट में कन्वर्ट हो गए। तो डिवेंचर तो मेरा करंट लाइबिलिटी होगा। कौन से साल होगा, जिस साल उसकी रिडम्पशन करते हो, अच्छी तरह से याद रख लो, इसमें गलती बनती है। हम सोचते हैं कि डिवेंचर क्या है, नॉन करंट ही है। नॉन करंट कब है, बिफोर, यानी कि जिस ईयर में मैच्योरिटी होनी है उससे पहले वाले सालों तक वो नॉन करंट रहेगा। जिस ईयर में कन्वर्ट करना है उस ईयर उसको कहाँ ट्रांसफर करते हैं, करंट लाइबिलिटी। तो हमारी करंट लाइबिलिटी तो डिक्रीज हो गई, लेकिन शेयर होल्डर फंड बढ़ गया क्योंकि आपने प्रेफरेंस शेयर इशू कर दिए। तो शेयर होल्डर फंड में ऐड करो, कितने के इशू कर रखे हैं नोट करो, यहां पर दे रखा है टेन लाख के। तो मेरा जो डेट आया कितना आया, ये रहा ट्वेंटी लाख ही रहा डेट तो, और ये कितना हो गया था तो ये टेन लाख, लेकिन टेन के नए इशू हो गए तो टेन से और बढ़ गया, तो डिवाइड कर दो ट्वेंटी से, तो रेशियो क्या दिख रहा है आपको वन इज टू वन. तो क्या हो गया डिक्रीज, ये आंसर था इसका। ये लो जी, तीनों के आंसर डिक्रीज में आ रहे हैं, लिख दो ये रे। क्लियर हो गया भाई। जो ट्रांजेक्शन आप करते हो उसका इंपैक्ट ऐसे डाल लो, उसके बाद जो है चेक कर लो कि रेशियो के ऊपर, बेस के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है। बेस आपका दे रखा है टू इज टू वन. अब एक और क्वेश्चन करते हैं फोर्टी नाइन, वो भी इसी पर बेस्ड है। मैं रीड करता हूं, देखिए लिखा है debt to equity ratio of a company point five is to one, which of the following would increase, decrease और नॉट चेंज इन इट. यानी कि हमें कुछ ट्रांजैक्शन नीचे दे रखी है, उससे बताना रेशियो के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है। देखो पहले तो रेशियो का फार्मूला लिख लो, Debt Equity Ratio कितना दे रखा है point five is to one. फिर इसको जो है किसी अमाउंट की फिगर में ले लिया करो, याद रख लो। हमने अमाउंट लिया, लेट करते हैं जो वन दे रखा है उसको लिया करो जीरो की फिगर में, कुछ भी ले सकते हो, टेन थाउजेंड ले लो, वन थाउजेंड ले लो, वन लाख ले लो। हमने इसमें वन लाख लिया। यदि मेरे शेयर होल्डर फंड वन लाख है तो ये तो हाफ है इसका, तो कितना बन गया है फिफ्टी। अब इससे आपको करना आसान हो जाएगा, वैसे करोगे ओरल तो गलत होने के चांसेज हैं। अब जरा पहली ट्रांजैक्शन देखो, पहली ट्रांजैक्शन के अंदर क्या चीज आ रहा है, issue of equity share. Impact डाल लिया करो कि शेयर इशू करते हैं तो क्या इंपैक्ट पड़ता है। भाई हमारे शेयर इंक्रीज होंगे और कैश इंक्रीज होगा, यही तो होगा। पहली ट्रांजैक्शन लिखो, ये रही। भाई आपका जब शेयर इशू करोगे तो एक तो आपके शेयर बढ़ गए, ये इंक्रीज हो रहे हैं, साथ में बैंक बैलेंस इंक्रीज हो गया। जब हम शेयर इशू करेंगे तो बैंक भी इंक्रीज होगा और शेयर भी इशू इंक्रीज होंगे। और इसकी जो है ना अमाउंट भी ले लो, सपोज करो आपने जो है फिफ्टी थाउजेंड के शेयर इशू कर दिए, सपोज रुपी फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि इतने के इशू करें हमने, ये समझ लो, क्लियर है। कोई एक फिगर लेनी पड़ेगी तब आपको आराम से क्लियर होगा, और जीरो की फिगर लेना ध्यान रख लो। हमने फिफ्टी के इशू करे, क्या इंपैक्ट पड़ता है मेरा, ये फिफ्टी थाउजेंड से इंक्रीज हो गया और ये भी मेरा फिफ्टी से इंक्रीज हो गया। ये तो मेरी करंट असेट्स है, याद रख लो, जिसका रेशियो के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ना। लेकिन शेयर हमारे क्या चीज़ है, वो शेयर होल्डर फंड है जो कि आपके डिनोमिनेटर को इंक्रीज करेंगे। क्लियर है भाई। आपका कोई भी फिगर ले लो, चाहे ट्वेंटी थाउजेंड ले लो, टेन थाउजेंड ले लो, फाइव थाउजेंड, जीरो वाली फिगर लेना जिसमें लास्ट में जीरो आए, जो कि कैलकुलेशन करना आपके लिए आसान हो। हमने अज्यूम करा कि कंपनी ने फिफ्टी थाउजेंड के शेयर इशू करे, इसमें अमाउंट नहीं दे रखा था, अपनी तरफ से ले लो कोई भी, जैसे हमने ले लिया सपोज रुपी फिफ्टी थाउजेंड के इशू हुए, तो फिफ्टी से बैंक इंक्रीज होगा, फिफ्टी से शेयर। बैंक से तो करंट असेट्स इंक्रीज होनी है क्योंकि बैंक तो करंट असेट्स में आएगा, वो तो इंपैक्ट डालता नहीं। शेयर होल्डर फंड, शेयर कहाँ इंक्लूड करते हैं शेयर होल्डर फंड में, तो मेरे शेयर इंक्रीज हो गए। अब यहां पर आ जाओ, यानी कि आपके जरा चेक करो, डेट तो आज भी फिफ्टी ही है, लेकिन ये वन लाख फिफ्टी हो गए। वन फिफ्टी कैसे हो गए, पुराने तो टेन वन लाख थे, हमने फिफ्टी के और इशू करे तो मेरे शेयर होल्डर फंड बढ़ गए। अब रेशियो की बात करो, रेशियो क्या दिख रहा है, रेशियो चेक करते हो तो point three is to one decrease हो गया, आंसर लिख लो इसका डिक्रीज। क्लियर है। वैसे भी डिनोमिनेटर जैसे इंक्रीज होगा तो समझ लो रेशियो डिक्रीज होगा, ये आंसर लिख दो इसका। क्लियर हो गया, ये तो फर्स्ट का आंसर है, ध्यान रख लो। अब ऐसे ही सेकंड का कर दो, हर एक का ऐसे आपको सोच के करना पड़ेगा। सेकंड करो, सेकंड के अंदर क्या लिखा हुआ है देखो, लिखा है cash received from debtor, debtor से कैश आया, क्या इंपैक्ट है पहले चेक करो। जब डेटर से कैश आएगा तो कैश इंक्रीज होगा और साथ में डेटर डिक्रीज, आज के बाद वो पे नहीं करेंगे, ये रहा, ये डिक्रीज हो गए। अब इन दोनों की पहले तो नेचर पे जाओ, क्या नेचर है भाई, ये भी मेरी करंट असेट्स है और ये भी मेरी करंट असेट्स है, तो करंट असेट्स का तो इंपैक्ट इस रेशियो पे कोई पड़ ही नहीं रहा, तो इसका आंसर क्या आ गया आपका, लिख दो इसका आंसर नो चेंज। भाई हमारे इस पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, तो इसका आंसर क्या आ गया, नो चेंज आ गया, याद रख लो। क्लियर है, ये फर्स्ट का था ऊपर जो डिक्रीज लिखा हुआ है, ये सेकंड का आंसर है, क्योंकि आपके जो करते हो कैश रिसीव्ड आ रहा है तो कोई इंपैक्ट पड़ ही नहीं रहा, ना डेट बढ़ रही हमारे, ना डेट डिक्रीज हो रही, ना इक्विटी बढ़ रही, ना इक्विटी डिक्रीज हो रही। क्लियर है। अब थर्ड करते हैं, के अंदर लिखा है रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, बहुत अच्छा पॉइंट है, बड़े ध्यान से देखना। इंपैक्ट क्या पड़ता है, एक तो डिबेंचर तो डिक्रीज हो गए क्योंकि आपने उनको पे कर दिया, रिडम्पशन का मतलब पे करना, ये तो मेरे डिक्रीज हो रहे हैं, और जब हम रिडम्पशन करेंगे तो बैंक डिक्रीज होगा क्योंकि पे कर गए। दोनों की नेचर पे आ जाओ, दोनों के अंदर देखो, ये तो मेरी करंट असेट्स डिक्रीज है जो रेशियो के ऊपर इंपैक्ट डालेगी नहीं। नंबर दो, डिवेंचर याद रख लो, जिस साल रिडीम करने हैं वो नॉन करंट लाइबिलिटी वाले हेड में नहीं आएंगे, करंट में आएंगे। तो की नेचर क्या है, करंट लाइबिलिटी, यानी कि हमारी करंट असेट्स भी डिक्रीज है और करंट लाइबिलिटी भी, तो हम ना तो ये तो नॉन करंट लाइबिलिटी है, डेट डेट के ऊपर तो कोई इंपैक्ट नहीं, शेयर होल्डर फंड पे कोई इंपैक्ट नहीं। क्या आंसर आ गया इसका भी लिख लो, नो चेंज।
ऐसे चेक करा करो, क्लियर है। ये थर्ड का आंसर था। ऐसे ही आप फोर्थ पे आ जाओ, ऐसे सोच के करो, उनकी नेचर पहचान लो क्या है, कभी गलती नहीं होगी। आगे चलो, कहता है परचेजेज गुड्स ऑन क्रेडिट, हमने गुड्स परचेज करी क्रेडिट पे, तो क्या इंपैक्ट पड़ता है? आपके पास स्टॉक तो आ गया, साथ में आपके क्रेडिटर भी आ गए क्योंकि क्रेडिट में परचेज करी है आपने, ये भी इंक्रीज हो गए और ये भी इंक्रीज हो गए। अब दोनों की नेचर पहचान लो क्या है। नेचर का मतलब स्टॉक किसके अंदर लिखते हैं? करंट असेट्स में। क्रेडिटर किस में लिखते हैं? करंट लाइबिलिटी में। ना तो इससे मेरे डेट के ऊपर इंपैक्ट ना इक्विटी पे इस ट्रांजेक्शन से। आंसर लिख दो, नो चेंज, ये लो इसका भी। हर ट्रांजेक्शन का सोच के करो, याद रख लो, कभी गलती नहीं होगी। चारों के आंसर आ गए ये रे, क्लियर है। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 50, वो भी इसी टाइप का है। है assuming that the debt to equity ratio is two is to one, two is to one का रेशियो दे रखा है हमें debt equity. State giving reason which of the following transaction would increase decrease not alter debt to equity ratio. हमें बताना है ये जो ट्रांजैक्शन दे रखी है इनका इंपैक्ट क्या पड़ता है हमारे Debt Equity Ratio पर। ये रहा Debt Equity Ratio का फार्मूला लिख लिया, डेट अपॉन इक्विटी कितना दे रखा है टू इज टू वन। जब भी ऐसे क्वेश्चन आए इनको अमाउंट की डिजिट में ले लो, कोई भी इमेजिन डिजिट ले लो, और कोशिश करना लास्ट में जीरो रहे। जैसे टेन थाउजेंड ले सकते हो, वन थाउजेंड ले सकते हो, वन लाख ले सकते हो। हमने क्या लिया इसमें, और लास्ट वाले को लेना पहले, उसको फिर उससे मल्टीप्लाई करके निकाल लो। Let us assume share holder fund भी वन लाख, हमने वन लाख लिया इसको, तो ये कितना बनेगा टू लाख। अब एक एक ट्रांजेक्शन ऐसे इंपैक्ट डाल के देखते हैं। देखो पहली ट्रांजेक्शन क्या आ रही है, जो पहली आ रही है उसका चेक करो। पहले में लिखा है issue of new share for cash, हमने शेयर इशू कर दिए, लिख दो यार शेयर, एक तो शेयर आपके हैं और साथ में आपका बैंक इंक्रीज हो गया, क्योंकि शेयर आपने किस में इशू कर रखे, कैश में शेयर इशू करे। अच्छा यहाँ पर जो है ना थोड़ी देर के लिए अपनी तरफ से फिगर भी ले लो कि कितने के शेयर इशू करे, जो रेशियो के ऊपर इंपैक्ट डालेंगे। लिखो यार सपोज रुपी फिफ्टी थाउजेंड, इतने के आपने शेयर इशू करे हैं, क्लियर है, ये मान के चला हमने। भाई फिफ्टी के इंक्रीज करेंगे तो मेरा शेयर बढ़ जाएगा, अब ये भी बढ़ेगा क्योंकि दोनों चीजें बढ़ती हैं, दोनों की नेचर लेके देखो आप, नेचर का मतलब बैंक क्या चीज है मेरी, करंट असेट्स, करंट असेट्स तो इंपैक्ट डालती ही नहीं। शेयर मेरे क्या है, शेयर होल्डर फंड है, याद रख लो, उसी में तो इंक्लूड करते हैं शेयर होल्डर फंड में इसको, ऐसे नेचर पहचान लो। अब यानी कि मेरे शेयर होल्डर फंड बढ़ गए, कितने से बढ़ गए, हमने अज्यूम करा फिफ्टी थाउजेंड के इशू करे, तो अल्टीमेट मेरा अमाउंट कितना आया जरा चेक करो ये रहा। भाई ये तो टू लाख ही है, डेट पे तो कोई चेंज आया नहीं, लेकिन ये मेरे आज कितने हो गए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, क्लियर है भाई। ये कितने हो गए वन फिफ्टी, कैसे आ गया वन फिफ्टी, वन लाख तो पहले था, ट्रांजेक्शन होने के बाद ये चीज इंक्रीज हुई तो कितना आ गया वन फिफ्टी। चेक करो इसका रेशियो निकालो, रेशियो निकालते हो तो इसका आएगा one point three is to one. अब इसको इससे चेक करो क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, लिख दो आंसर डिक्रीज। ये ऐसे थे, ये क्वेश्चन ध्यान रख लो, ये रहा, ये इसका आंसर है फर्स्ट का। ऐसे ही अब सेकंड करते हैं।
चलो जी सेकंड करो। सेकंड के अंदर क्या दे रखा है, अच्छी तरह से देखना। कहता है conversion of debenture into equity share. हमने डिवेंचर को कन्वर्ट कर दिया इक्विटी शेयर में, क्या इंपैक्ट पड़ता है देखो। आपके इक्विटी शेयर बढ़ेंगे, ने शेयर इशू कर दिए, कन्वर्जन का मतलब होता है कन्वर्ट कर देना, डिवेंचर होल्डर को शेयर दे दिया और ये डिवेंचर आपके डिक्रीज होंगे, ये डिक्रीज होगा। और इसका भी अमाउंट मान के चलो, लेट करो फिफ्टी थाउजेंड के आपने रिडीम करे। सपोज करो यहां पर कोई भी एक डिजिट ले लो, सपोज रिडम्पशन रुपी फिफ्टी थाउजेंड मान ली। अब जरा फिफ्टी मान ले तो अब इन दोनों की नेचर पे जाओ, जो गलती होने के चांसेस डिवेंचर में सबसे ज्यादा है। जिस ईयर में डिवेंचर को रिडीम करना है या कन्वर्ट करना है वो कभी भी नॉन करंट नहीं रहेंगे, क्या रहेंगे वो करंट लाइबिलिटी रहेंगे, ये इसकी नेचर है। और शेयर जैसे इशू करोगे तो शेयर होल्डर फंड इंक्रीज होगा, क्योंकि शेयर इक्विटी कैसे बढ़ता है, नए शेयर इशू करने से या प्रॉफिट आने से। कब घटता है, शेयर को यदि आप रिडीम करते हो प्रेफरेंस शेयर को, या जो है लॉस हो जाए। तो अब यहाँ पर इशू करें तो मेरी ये चीज बड़ी लिख लो यहाँ पर पहले। अब यार इसका इंपैक्ट डाल लो, पहले नेचर निकाल लिया करो कि ये किस नेचर का है जो ट्रांजैक्शन के अंदर दो आ रहे हैं। देखो जब आप इशू करते हो तो क्या इंपैक्ट है, अब ये देखो बेस यही रहेगा, ध्यान रखना। कितने के इशू कर दिए, फिफ्टी के, तो डेट पे तो कोई चेंज नहीं आया, डेट तो उतनी ही है, लेकिन शेयर होल्डर फंड वन फिफ्टी हो गए। करके देख लो यहाँ, ये तो टू लाख रहा और ये कितना हो गया वन लाख फिफ्टी। रेशियो कितना आ गया चेक करो, वन पॉइंट थ्री, सेम फिगर ली थी इसलिए ये आ गया। कितना आ रहा है दिख रहा है, कम हो रहा है, पहले से चेक कर लो। आंसर क्या आ गया इसका भी डिक्रीज आ गया, लिख दो। अब थर्ड करते हैं, ऐसे हर ट्रांजैक्शन को सोच के करो, कभी गलती नहीं होनी। थर्ड के अंदर आ जाओ, कहता है sale of fix asset at profit, profit पर सेल आउट करी, तो पहले लिख लो जो हमने ट्रांजैक्शन करी। फिक्स असेट को सेल करा, लिख दो फिक्स असेट, कितने की सेल आउट करी, वैल्यू दे नहीं रहा, कोई दिक्कत नहीं, फिक्स असेट तो डिक्रीज, आपका कैश जो है इंक्रीज, क्लियर है, और प्रॉफिट भी इंक्रीज हो गया। ये प्रॉफिट एज्यूम करो जो हमने जो है कितने में प्रॉफिट पे करा, कुछ भी फिगर ले लो, चाहे फिफ्टी थाउजेंड ही ले लो, यहाँ ब्रैकेट में लिख लो सपोज प्रॉफिट रुपी फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड से लिया कि फिफ्टी का प्रॉफिट हुआ। भाई ये इसकी नेचर पे जाओ, इनकी जितने मर्जी में सेल हो पहले नेचर देख लो। ये तो करंट असेट्स है, आनी नहीं इसके अंदर, ना डेट है ना ये इक्विटी। ये मेरी फिक्स असेट है, ये भी नहीं आनी इसके अंदर, तो हमें इनकी वैल्यू रखने की जरूरत ही नहीं। शेयर आपको प्रॉफिट हुआ तो आपका क्या चीज इंक्रीज हो गया, शेयर होल्डर फंड, याद रख लेना। प्रॉफिट किस में इंक्लूड करते हैं याद रख लो, शेयर होल्डर फंड में, लिख लो शेयर होल्डर फंड करते हैं। तो यहां पर आ जाओ इसी के अंदर, ये बन गया आपका टू लाख ही रहा और ये आपका वन फिफ्टी हो गया। इसमें भी कितना रेशियो आ गया one point three three is to one, इसमें भी आंसर क्या आ गया, डिक्रीज आ गया, लिख लो। क्लियर है, ये था इसका आंसर थर्ड का, ध्यान रख लो। ये ये थोड़े आगे पीछे हो गए, आप मिला लेना बस इनको, क्लियर है।
अब फोर्थ के अंदर दे रखा है, कहता है परचेजेज ऑफ फिक्स एसेट। हमने फिक्स एसेट परचेज करी है on long term deferred payment basis, यानी कि हमने पेमेंट उसकी जो है लॉन्ग टर्म में करनी है, क्रेडिट में परचेज हुई है, तो मेरे डेट बढ़ेंगे, याद रख लेना। एक तो असेट्स बढ़ गई और पेमेंट अभी करी नहीं, तो पेमेंट फ्यूचर में करेंगे तो क्या बन गई वो हमारी लॉन्ग टर्म बेसिस लिखा हुआ है, तो मेरे डेट बढ़ते हैं। लिख लो पहले यहाँ, आपने असेट्स परचेज करी, पहले असेट्स लिख लो, इंक्रीज हो गई। उसके अलावा आपके डेट बढ़ गए, लॉन्ग टर्म के हैं लिखे हुए क्लियर, डेट का मतलब लाइबिलिटी बढ़ गई आपकी। ये रोज आपने जो परचेज करी फिफ्टी थाउजेंड की, ये लो, ये फिफ्टी की आपने परचेज करी, क्या इंपैक्ट पड़ा, दोनों की नेचर पे चले जाओ। डेट तो मेरा क्लियर ही दिख रहा है, ये तो मेरा डेट है जो कि इंक्रीज करेगा मेरे डेट को, यानी कि डेट बढ़ेंगे, और ये मेरी फिक्स एसेट्स है, तो ये तो कुछ इंपैक्ट डालती नहीं, यानी कि अब डेट तो इंक्रीज हो गया और इक्विटी पे कोई इंपैक्ट नहीं। कितना एज्यूम करा हमने फिफ्टी, कोई भी इमेजिन फिगर लो। चलो जी, ये ये तो बन गया अब आपका टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, और ये आज भी कितना है वन लाख। रेशियो कितना आ गया two point five is to one. Answer लिखो इसका इंक्रीज। अब एक और करते हैं फिफ्थ, लिखा है पेमेंट टू क्रेडिटर, क्रेडिटर को पेमेंट करिए, लिख लो यहां पर फिफ्थ। जब हम क्रेडिटर को पेमेंट करेंगे तो क्या इंपैक्ट पड़ेगा, एक तो क्रेडिटर डिक्रीज होंगे और साथ में आपका कैश डिक्रीज होगा, दोनों की नेचर पे चले जाओ। ये एरो का मतलब नीचे की तरफ करने का मतलब डिक्रीज, तो अल्टीमेट ये तो मेरी करंट लाइबिलिटी और ये क्या है करंट असेट्स है। तो इस ट्रांजैक्शन का क्या इनके ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, कोई इंपैक्ट नहीं। आंसर लिख दो इसका नो चेंज, ये आपका आंसर आ गया, क्लियर है। ये था ये क्वेश्चन। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 51, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है from the following balance sheet of ABC limited as at thirty first March two thousand twenty three, calculate debt to equity ratio. Debt equity ratio निकालना है। ये बैलेंस शीट आपको दे रखी है। अच्छा, ऐसे केस में Debt Equity Ratio निकालना बहुत ईजी हो गया आपके लिए। देखो शेयर होल्डर फंड डायरेक्ट ही दे रखे हैं बैलेंस शीट में, शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस दोनों को ऐड करो तो शेयर होल्डर फंड बन गया। अच्छा, नॉन करंट लाइबिलिटी दे रखी है क्लियर कितनी, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो दोनों ही मिल गई हमें, ना तो करंट लाइबिलिटी का यूज ना का यूज और ना ही करंट असेट्स, तो दोनों चीजें मिल गई। जब भी ऐसे बैलेंस शीट आ जाए तो समझ लेना वो तो बहुत ईजी क्वेश्चन हो गया। पहले शेयर होल्डर फंड लिख लो कितना है, क्योंकि हमारा Debt Equity Ratio का फार्मूला क्या है, डेट अपॉन इक्विटी। यहां लिखो पहले शेयर होल्डर फंड। अच्छा, क्या दे रखी है, शेयर कैपिटल दे रखी है, इक्विटी शेयर भी दे रखी है, प्रेफरेंस भी दे रखे है, रिजर्व एंड सरप्लस, दोनों को लिख लो। ये लिख लो, इक्विटी शेयर कितने दे रखे हैं आपको फाइव लाख, और प्रेफरेंस भी फाइव लाख दे रखे हैं, लिख लो भाई, दोनों के दोनों फाइव फाइव लाख है। और आपको प्लस दे रखा है टू लाख फोर्टी थाउजेंड, आपका इक्विटी तो आ गया ट्वेल्व लाख फोर्टी थाउजेंड, यानी कि ये क्या चीज आ गई आपकी, ये तो इक्विटी आ गई, याद रख लेना, शेयर होल्डर फंड को इक्विटी बोलते हैं, ध्यान रख लो। अब हमें क्या चाहिए, डिवेंचर, वो तो डायरेक्ट ही दे रखे हैं टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, वो तो लिखने की जरूरत ही नहीं, यहाँ लिख लो डिवेंचर, डेट लिख लो।
ब्रैकेट में कर लो, डिवेंचर ही है, एक ही आइटम है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी इसमें। तो कितना दे रखा है ये आपको टू लाख फिफ्टी, फार्मूले में पुट कर दो, दोनों चीजें मिल गई हमें क्वेश्चन में। जब भी ऐसे बैलेंस शीट होगी बहुत ईजी बनता है, क्योंकि फाइंड आउट करने की ज़्यादातर कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये इक्विटी है, ऊपर क्या आएगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड लिख दो, टू लाख फिफ्टी, और डिनोमिनेटर बन गया ट्वेल्व लाख फोर्टी थाउजेंड। करो, करोगे तो ये point two zero is to one आ जाएगा, ये इसका आंसर आ गया, लिख लो ये आंसर। क्लियर है? बहुत आसान क्वेश्चन था ये। पहले जो क्वेश्चन करे जिसमें आपको इंक्लाइन डिक्लाइन नो चेंज दिखाना था, उनमें हमेशा कोई इमेजिन फिगर ले लिया करो, बहुत आराम से निकल जाएंगे। तो आज हमारे अब ये 51 तक कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू करते हैं, आप यहाँ तक प्रैक्टिस कीजिए। कोई भी डाउट लगता है you will ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी ही मिलते हैं।